विद्यार्थियों, प्राचीन भारतीय इतिहास की डिजिटल कक्षा में आपका स्वागत। मैं डॉ.इकबाल फातिमा से आचार्य इतिहास भाग राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। विद्यार्थियों, दक्षिण भारत में सातवाहन वंश की क्या उपलब्धियाँ रही, इसको हम पहले पढ़ चुके हैं। और सातवाहनों के विनाश के बाद दक्षिण में कई राजवंशों ने समय समय पर शासन किया। और ये जो वंश थे, इन्होंने अलग अलग क्षेत्रों में ये रहे और अपना राज्य चलाया। उसी में एक जो वंश था वह था चालुक्य वंश, जो हमारे सिलेबस में शामिल है। और इसमें अलग अलग शाखाएँ थी, जैसे बादामी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य या कल्याणी के चालुक्य। तो बादामी का जो चालुक्य वंश है उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। और इस वंश का उदय बीजापुर कर्नाटक में हुआ था। और बीजापुर या बादामी की जगह पर ये जो है उदय इनका हुआ, उद्भव हुआ। और छठी शताब्दी के मध्य से आठवीं शताब्दी के मध्य तक, यानी लगभग दो शताब्दियों तक इन्होंने दक्षिण भारत के एक बहुत बड़े भूभाग पर शासन किया। कालांतर में राष्ट्रों से पराजित होने पर चालुक्यों की अन्य शाखाओं ने वेंगी और कल्याणी में शासन किया, जिनसे अलग करने के लिए इन प्रारंभिक चालुक्यों को बादामी के चालुक्य कहा जाता है। चालुक्यों की उत्पत्ति के विषय में भी विद्वानों में मतभेद है और मोटे तौर पर ये माना जाता है कि इस कुल का जो प्रथम प्रमाणिक शासक है वह जयसिंह और उसका पुत्र रणराग था, जिनका समय छठी शताब्दी ईस्वी का प्रथमार्ध था। ऐहोल अभिलेख से ज्ञात होता है कि इस राजकुल के शासक प्रतिवल्लभ उपाधि धारण करते थे। इन दोनों शासकों के संदर्भ में इस उपाधि का प्रयोग नहीं मिलता है और न ही चालुक्य लेखों में इन्हें महाराज कहा गया है। रणराग का पुत्र पुलकेशिन प्रथम इस राजकुल का प्रथम स्वतंत्र शासक प्रतीत होता है। यानी हम ये मान सकते हैं कि बादामी के चालुक्य वंश का जो प्रथम स्वतंत्र शासक था वह पुलकेशिन प्रथम था और इसके जो पूर्वज थे दोनों वह सामंत शासक रहे होंगे। पाँच ईस्वी के बादामी लेख से ज्ञात होता है कि इसने बादामी में एक पहाड़ी दुर्ग बनवाया। आसपास के प्रदेशों को जीतकर इसने एक अश्वमेध यज्ञ भी किया। उसका पुत्र कीर्तिवर्मन संभवतः उसका सेनापति था, जिसने पाँच से पाँच सौ ईस्वी तक शासन किया। मंगलेश के महाकूट स्तंभ लेख से विद्यार्थियों ये पता चलता है कि उसने बंग, अंग, बतूर, मगध, गंग, मूषक, पांड्य, द्रमिल, चोलिय, अलूक तथा वैजंती के शासकों को हराया। हो सकता है कि इसमें एक वास्तविकता कम हो और अतिशयोक्ति ज़्यादा हो, किंतु बाद के चालुक्य लेखों में उसे नलों, कोंकण और मौर्यों और कदम्बों के ऊपर विजय प्राप्त करने वाला कहा गया है।
इससे ये प्रतीत होता है, ये इससे ये साबित होता है कि उसने कई महत्वपूर्ण विजय की थी। कीर्ति वर्मा की मृत्यु के समय उसके सभी पुत्र अल्पायु थे, अतः उसके भाई मंगलेश ने संरक्षक के रूप में शासन करना प्रारंभ किया। वह भी महान विजेता था। उसने कलचुरियों को हराया, रेवती द्वीप को जीता और चालुक्य सत्ता को उत्तरी मराठा प्रदेश तक फैला दिया। कीर्ति वर्मा का पुत्र पुलकेशन द्वितीय बड़ा हुआ और उसने जो है अपने चाचा से युद्ध करके राजसत्ता प्राप्त की। संभवतः 609 ईस्वी में उसने अपने चाचा को मार दिया और वह स्वयं गद्दी पर बैठ गया। लेकिन इस गृह युद्ध का परिणाम नवोदित चालुक्य राज्य के लिए अच्छा साबित नहीं हुआ और प्रारंभ में उन सभी शक्तियों ने शक्तियों को जिन्हें कीर्तिवर्मन तथा मंगलेश ने हराया था, पुलकेशन द्वितीय का प्रभुत्व उन्होंने मानने से इनकार कर दिया या अस्वीकार कर दिया। किंतु पुलकेशन द्वितीय ने अपने साहस और शौर्य का प्रदर्शन करते हुए उन सभी को पराजित किया। जैन कवि रवि कीर्ति रचित उसकी ऐहोल प्रशस्ति में उसकी विजयों का उल्लेख मिलता है। उसने कदम्बों और गंगों को हराया और अलूपों को अधीनस्थता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। उसने कोंकण के मौर्यों को भी पराजित किया और पुरी पर अपना अधिकार कर लिया। लाटों, मालवों और गुर्जरों पर भी उसने विजय प्राप्त की। ऐहोल प्रशस्ति में यह भी कहा गया कि उसने कन्नौज के राजा हर्ष को भी पराजित किया था। इस विजय के बाद उसने परमेश्वर उपाधि धारण की और इन विजयों के बाद उसने पल्लव पर भी आक्रमण किया, किंतु पल्लव राजा महेंद्र वर्मन से पराजित हुआ। यद्यपि पल्लव राज्य के उत्तरी प्रांत या उत्तरी क्षेत्र जो है पल्लव के हाथ से अब निकल गए। महेंद्र वर्मन प्रथम के पुत्र नरसिंह वर्मन प्रथम महामल्ल के शासनकाल में, जो कि 630 से 680 ईस्वी तक रहा, में उसने पल्लवों के ऊपर दोबारा आक्रमण किया, किंतु यह अभियान सफल नहीं हुआ और पल्लवों ने बादामी पर आक्रमण कर दिया और संभवतः छह सौ बयालीस ईस्वी में पुलकेशन द्वितीय युद्ध में लड़ता हुआ जो है मारा गया। इसके बाद उसके पुत्र विक्रमादित्य ने किसी प्रकार चालुक्य शक्ति को नष्ट होने से बचाया और पल्लवों को अपने साम्राज्य से बाहर निकाल दिया। वह स्वयं पल्लव राज्य में घुस गया और उसने जो है पल्लव शासक परमेश्वर प्रथम ने लेकिन उसको बादामी पर अधिकार करने के लिए एक सेना भेजी। आगे चलकर जो है कीर्तिवर्मन द्वितीय चालुक्य वंश का राजा बना और राष्ट्रकूट वंश का उदय भी इसी समय हुआ और उसके संस्थापक दंती दुर्ग ने जो प्रारंभ में उसका सामंत था, उसने कीर्तिवर्मन द्वितीय को गद्दी से हटा दिया। इस प्रकार विद्यार्थियों, कीर्तिवर्मन द्वितीय जो है बादामी के चालुक्य वंश का अंतिम शासक था। अब हम बात करें कि सांस्कृतिक और धार्मिक क्षेत्र में चालुक्य वंश का क्या योगदान रहा। तो विद्यार्थियों, चालुक्यों ने दक्षिण में एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की, जिसमें संपूर्ण कर्नाटक क्षेत्र शामिल था और जिसकी राज्य सीमा उत्तर में गुजरात से लेकर दक्षिण में नेल्लौर जिला तक विस्तृत थी।
चालुक्य शासक भगवान विष्णु के उपासक थे, किंतु वे अपनी धार्मिक नीति में सहिष्णु थे। ऐहोल प्रशस्ति से उनकी धार्मिक सहिष्णुता प्रमाणित होती है। इस प्रशस्ति का जो लेखक है विद्यार्थी रवि कीर्ति, वे जैन अनुयायी था और पुलकेशिन द्वितीय का कृपापात्र था, यानी उसके संरक्षण में रहता था। चालुक्य शासकों ने कई जैन विद्वानों को संरक्षण दिया था तथा जैन मंदिरों को दान भी दिया था। चालुक्य राजाओं ने अश्वमेध, वाजपेय तथा अन्य विविध वैदिक अनुष्ठानों को संपादित किया। उनके समय में उनके राज्य में विष्णु और शिव के कई मंदिरों का निर्माण हुआ। वास्तुकला के क्षेत्र में उनका योगदान हम देखें तो इस क्षेत्र में भी उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। इस काल में एक नई कला शैली अस्तित्व में आई, जिसे चालुक्य शैली का नाम दिया गया। ऐहोल को भारतीय मंदिर निर्माण कला का उद्गम स्थल माना जाता है। ऐहोल को मंदिरों का शहर भी कहा जाता है। वहाँ पर बड़ी संख्या में चालुक्य काल में मंदिर बनाए गए। इन मंदिरों में लाडखान मंदिर, दुर्गा मंदिर, हचमल्ली गुड्डी मंदिर सबसे अधिक महत्वपूर्ण हैं। पर्वत शिलाओं को काटकर मंदिर बनाने की कला का भी उन्होंने प्रारंभ किया। पट्टदकल में बने इस काल के कुछ मंदिर द्रविड़ शैली में हैं। वास्तव में प्रस्तर निर्मित यानी पत्थरों से निर्मित भवन निर्माण कला इस समय बहुत विकसित थी। कला मर्मज्ञ पर्सी ग्राउंड अपनी पुस्तक इंडियन आर्किटेक्चर में लिखते हैं कि इस काल में मंदिरों में मंदिर निर्माण का प्रारंभिक स्वरूप था। तो विद्यार्थियों, हम देखते हैं कि चालुक्य वंश जो है उसका महत्वपूर्ण योगदान रहा कला और संस्कृति के क्षेत्र में। आगे चलकर जो बाद के चालुक्य राजा थे, कल्याणी और वेंगी के चालुक्य, उनके समय में जो प्रसिद्ध कवि बिल्हन को संरक्षण उनके द्वारा दिया गया विक्रमांक, विक्रमादित्य षष्ठ ने, और बिल्हन ने उनके जीवन पर, विक्रमादित्य के जीवन पर विक्रमांक देव चरित्र की रचना की, जो कि एक सुविख्यात ग्रंथ माना जाता है। वातापी और कल्याणी के चालुक्य नरेशों ने स्वयं कट्टर हिंदू होने पर भी बौद्ध और जैन धर्म को संरक्षण दिया। और जैसा कि बताया था मैंने कि चालुक्य राजाओं ने हिंदू देवताओं के अनेक मंदिरों का निर्माण कराया। याज्ञवल्क्य स्मृति की मिताक्षरा व्याख्या के लेखक प्रसिद्ध विधिवेता विज्ञानेश्वर चालुक्यों की राजधानी कल्याणी में ही रहते थे। बंगाल को छोड़कर शेष भारत में मिताक्षरा को हिंदू कानून का सबसे आधिकारिक ग्रंथ माना जाता है। तो विद्यार्थी, इस प्रकार हम देखते हैं कि प्रशासन, संस्कृति और धर्म के क्षेत्र में दक्षिण के चालुक्य वंश का महत्वपूर्ण योगदान रहा। धन्यवाद।